हेलो दोस्तों, आज हम एक पर्टिकुलर शेयर से रिलेटेड बातें करने वाले हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे होगे कौन सा शेयर है वो भी मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर एक PORTFOLIO है, ठीक है, एक बड़े इन्वेस्टर है उनका। यहाँ पर आप देख सकते हैं Porinju V Veliyath जो है उनका ये PORTFOLIO है। आप देख भी पा रहे होगे किस तरीके से 2015 में 5 करोड़ रुपए का यहाँ पर PORTFOLIO था। आज अगर आप देखते हो तो लगभग 200 करोड़ के आसपास का PORTFOLIO है। तो कितनी अच्छी यहाँ पर जंप दिखाई दे रही है, ठीक है। तो मार्केट बट बीच बीच में आप ये भी देख पा रहे होगे कि मार्केट में किस तरीके से जब जब गिरावट आई है PORTFOLIO नीचे भी आया और उसके बाद भागा भी है। तो इसी तरीके से वेल्थ क्रिएट होती भी है। चलो ये छोड़ते हैं, हम शेयर से रिलेटेड यहाँ पर बातें करते हैं। हम यहाँ पर आप देख पा रहे होगे जो हमारे ये सर है इनके लगभग लगभग 1.64% के आसपास यहाँ पर स्टेक को क्या किया है, इंक्रीज किया है। कौन से स्टॉक्स में? Kerala Ayurveda Ltd. तो आज इसी से रिलेटेड हम यहाँ पर बातें करने वाले हैं, जानने वाले हैं ये कंपनी कौन सी है, क्या करती है ये कंपनी, आ, क्या अच्छा शेयर है, ओके, क्या हम यहाँ पर इसके बारे में सोच सकते हैं, वो सब चीज़ से रिलेटेड हम यहाँ पर एक बार बात करेंगे। बट बिफोर that video में आगे बढ़े, हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि IAMSMALLCAPINVESTOR channel को SUBSCRIBE, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें और चीज़ों को सीखने पे फोकस करें। चीज़ों को सीखने के पे फोकस करोगे आज नहीं तो कल पैसे यहाँ पर धीरे धीरे आपके बनते हुए नजर आएंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं, ठीक है। और अगर सीखना है तो यहाँ पर नंबर है double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबर को सेव कर लीजिए। Basics to advance technical research fundamental, share क्यों भागते हैं, शेयर क्यों गिरते हैं, कौन से शेयर पे नजर रखनी चाहिए, कौन से शेयर पे नजर नहीं रखनी चाहिए, ये सब चीज से रिलेटेड हम यहाँ पर बातें करेंगे। पच्चीस हजार रुपये का कोर्स है, थ्री मंथ्स की हैंड होल्डिंग है, strategy use in stock market, online note सब कुछ दिया जाता है। बट कंडीशन ये है कि एक बार कोर्स कंप्लीट होने के बाद लगभग लगभग मेरे स्ट्रेटेजी, मेरे स्टाइल के थ्रू एक साल ट्रेड करके देखना, उस स्ट्रेटेजी को फॉलो करके देखना, ठीक है, आपको यहाँ पर खुद समझ में आ जाएगा किस तरीके से चीजें काम करती है। बाकी इन्हीं नंबरों पे कांटेक्ट करके साथ में आप यहाँ हमारे साथ काम भी कर सकते हो। पोर्टफोलियो साइज बड़ा हो तो अच्छी बात है। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। हम जिस शेयर से रिलेटेड बातें करने वाले हैं उसका नाम है Kerala Ayurveda Ltd. कंपनी करती क्या है जान लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले कंपनी के बारे में जाने। मार्केट कैप है 289 करोड़, मतलब क्या है 300 करोड़ से भी कम की कंपनी है। और MICROCAP कंपनी है। जब मैं MICROCAP लगा दूं ना तो याद रखिएगा कि भाग रहा है तो अच्छा है, ठीक है, पैसे बनाता हुआ दिखाई दे रहा है, बट जब गिरेगा तो उसी तरीके से गिरता हुआ भी नजर आ सकता है। तो आपको हर सिचुएशन के लिए क्या रहना है, रेडी रहते हुए नजर आना है, ठीक है। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ देखिए 1945 में इनकॉर्पोरेटेड हुई थी। और Kerala Ayurveda limited is engage in the Ayurvedic services and the product. तो आयुर्वेदिक सर्विसेज और प्रोडक्ट ये बनाते हुए नजर आते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं company product and deal with the Ayurveda research, academic clinic, hospital, Ayurveda wellness resort and services celebration. यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सारे का सारा इनका बिजनेस का ओवरव्यू है। बिजनेस सेगमेंट की बात करें 350 plus classical and proprietary formulations है इनके पास इन पर्टिकुलर चीज़ों में। प्रोडक्ट PORTFOLIO की बात करें तो यहाँ पर देखिए child and kid health, diabetes health, heart health, eye care, okay, अलग अलग तरीके के यहाँ पर इनके प्रोडक्ट मिलते हुए दिखाई देते हैं। प्रोडक्ट से लगभग इकसठ परसेंट, ट्रीटमेंट से बाईस परसेंट और ट्रेनिंग जो ये प्रोवाइड करते हैं उससे सत्रह परसेंट की यहाँ पर इनकम दिखाई देती है। तो जाके एक बार इनके बारे में यहाँ पर बात कर लीजिए, आपको यहाँ पर सब कुछ आइडिया लगता हुआ नजर आएगा। कंपनी के यहाँ पर हम जाते हैं तो आपको यहाँ पर समझ में आएगा ये कंपनी से रिलेटेड कि कंपनी क्या कर रही है। कंपनी यहाँ पर इनके प्रोडक्ट्स है वो बेचती हुई नजर आ रही है, सर्विस प्रोवाइड करती हुई नजर आ रही है, ट्रीटमेंट करती हुई नजर आ रही है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ऑयल, सिरप है ना, ये टैबलेट, ये सारे के सारे यहाँ पर गो टू शॉपिंग पे जाओगे तो आपको पता चल जाएगा ये आयुर्वेद से रिलेटेड अलग अलग तरीके की रेमेडीज, अलग अलग तरीके के प्रोडक्ट्स बनाते हैं आयुर्वेदा, ताकि वहाँ से ही इनका बिजनेस आता हुआ दिखाई देता है। तो इनकी यहाँ पर आप देख सकते हैं immunity health, women's health, men's health, skin care, ये सारे के सारे प्रोडक्ट इनके यहाँ पर बनते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो यहाँ पर आप जाके एक बार देख लीजिए और समझ लीजिए। बात करते हैं और चीज़ों से रिलेटेड। तो सबसे पहली बात करें बुक वैल्यू फोर की है, दो सौ साठ रुपये पे शेयर चल रहा है, दस का फेस वैल्यू है, तीन सौ तीस का हाई लगाया है। डेट की बात करें तो एक सौ इकतालीस परसेंट का यहाँ पर डेट है, तो डेट बहुत ज़्यादा है, इस चीज़ को याद रखिएगा, ठीक है। और पी की बात करें, पी यहाँ पर देने रखा है, बट आप कैलकुलेट कर सकते हैं प्राइस डिवाइडेड बाई ईपीएस, है ना। ईपीएस कौन सा होगा, ईपीएस ये टीटीएम बेसिस पे ही लेते हैं मोस्टली, ठीक है। नेगेटिव में है इस वजह से यहाँ पर ईपीएस नहीं दे रखा, क्योंकि ईपीएस भी फिर नेगेटिव में आता और ईपीएस नेगेटिव हो नहीं सकता, तो इसलिए यहाँ पर दे नहीं रखा। चलो ठीक है, इसे छोड़ते हैं। <clears throat> बात करते हैं चार्ट की, तो चार्ट यहाँ पर देख सकते हैं पूरे कंसोलिडेशन के बाद निकला और जब निकला तो अच्छा खासा पैसे बनाते हुए नजर आया। प्रॉस कुछ दिखाने रखे, सब कुछ यहाँ पर आ, कौन सी कौन सी दिखा रखी है, ठीक है। तो सबसे पहली नेगेटिविटी यहाँ पर ही आपको नजर आती है। दूसरी बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सेल्स, तो कंपनी की सेल्स यहाँ पर क्या दिखा रही है, कंपनी की सेल्स धीरे धीरे यहाँ पर बढ़ती हुई नजर आ रही है, जो कि एक अच्छा पॉइंट है, ठीक है ना। इस कंपनी की सेल्स बढ़ रही है तो कहीं ना कहीं अच्छा हो सकते हैं प्रोडक्ट्स, है ना, शायद इस वजह से यहाँ पर इनकी सेल आउट होती है। और छोटी सी कंपनी है तो इतना ही यहाँ पर इनसे एक्सपेक्ट किया जा सकता है। आ, मार्केट छोटा ही होगा इनका, ज़्यादा बड़ा नहीं होगा। प्रॉफिट की बात करें, कंपनी यहाँ पर अभी नेट प्रॉफिट की बात करें घाटे में दिखाई दे रहा है, ईपीएस घाटे में है, बट ये ऑपरेटिंग प्रॉफिट के बेसिस पे यहाँ पर ठीक ठाक यहाँ पर प्रॉफिट में है एज कंपेयर टू सेल्स, ठीक है। तो नेगेटिव परफॉर्मेंस है, इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। ईयरली बेस पे बात करें, ईयरली बेस पे कंपनी की सेल्स लगातार बढ़ती हुई नजर आई है, पॉजिटिव है, बट स्टिल यहाँ पर देखेंगे कंपनी प्रॉफिट जनरेट नहीं कर पाई है, ठीक है ना। ये नेगेटिविटी दिखाई देती है। रिजर्व्स कंपनी के पास नेगेटिव है और उसके साथ में जो बोरोइंग की बात करें तो बहुत बड़ा बोरोइंग है, ठीक है, 74 करोड़ रुपीस का। और इसी वजह से आप यहाँ पर देख पा रहे हो कि कंपनी सात सात पाँच पाँच करोड़ रुपए कहाँ पर देती हुई नजर आ रही है, इंटरेस्ट में यहाँ पर भरती हुई नजर आ रही है। 7 करोड़ रुपए वर्किंग प्रोग्रेस में लगा रखे हैं। कैश की बात करें तो 3 करोड़ रुपए के आसपास का यहाँ पर कैश भी है, पॉजिटिव कैश फ्लो दिखाई देता है, ठीक है। और यहाँ पर हम देखें प्रमोटर्स के पास अपने शेयर यहाँ पर बेचते हुए नजर आ रहे हैं। पहले 61 से 63 की है दिसंबर में, और दिसंबर से जैन एक ही महीना हुआ था, इन्होंने 63 से 58% कर लिए। डी आई है यहाँ पर है नहीं। और पब्लिक की बात करें 41% के शेयर, मतलब पब्लिक के पास शेयर बढ़ते हुए नजर आ रहे हो। मैं हमेशा कहता हूँ पब्लिक के पास शेयर को बढ़ना पॉजिटिव नहीं माना जाता, बट स्टिल यहाँ पर हम देखेंगे कि कुछ लोगों ने, कुछ एच एन आईज ने यहाँ पर हिस्सेदारी बढ़ाई है। यहाँ पर देख सकते हैं 2.89% इस पर्टिकुलर क्वार्टर में। यहाँ पर आप देख सकते हैं पोरिंजय के पास यहाँ पर आप देख सकते हैं वो धीरे धीरे माल इकट्ठा कर रहे हैं, ठीक है। और माल इकट्ठा करके लगभग पाँच करोड़ पाँच परसेंट के आसपास की होल्डिंग इनके पास अभी है, ठीक है। यहाँ पर देखिए श्री वर्मा इनके पास भी है और अलग अलग एच एन आईज के पास यहाँ पर है। इस चीज को आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर आप देखोगे 11 अक्टूबर को भी यहाँ पर खरीदा है, बट याद रखिए इनके पास जो माल है वो धीरे धीरे इकट्ठा किया गया है, एक साथ इकट्ठा नहीं किया गया है। 1% से 5% लेके आए हैं, ठीक है। तो 1% से 5% लेके आए हैं तो अलग अलग भाव पे होगा और वो ऑलरेडी यहाँ पर अच्छे खासे प्रॉफिट पे बैठे हुए, तो इसलिए अटेम्प्ट करने की कोशिश यहाँ पर करनी नहीं है। क्यों? क्योंकि कंपनी के नंबर्स यहाँ पर नहीं दिख रहा और शेयर बाजार नंबर्स पे भी ज़्यादा रिएक्ट करती है, ठीक है। अभी जो भाग रहा था शायद इस वजह से भाग रहा था क्योंकि ये एक बड़े इन्वेस्टर है, इन्होंने बाई किया तो सब इसने बाई कर रहे हैं, बट इनसाइड स्टोरी भी हमें नहीं पता कि इनसाइड शायद कुछ प्रमोटर्स के साथ में पकड़ा होगा, कुछ अच्छा होने वाला होगा, शायद इस वजह से चीज़ें यहाँ पर आ, अच्छा यहाँ पर शेयर भागता हुआ नजर आ रहा है और कुछ लोग यहाँ पर आ, एंट्री लेते हुए नजर आ रहे हैं, बट उसे यहाँ पर छोड़ देते हैं और बात करते हैं सीधे टेक्निकल से रिलेटेड कि यहाँ पर जो केरला आयुर्वेदिक जो ये स्टॉक है, ठीक है, ये यहाँ पर कह क्या रहा है, इससे रिलेटेड बातें करेंगे। और इससे पहले हमेशा की तरह रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, मार्केट का आउटलुक क्या है वो वीडियो यहाँ पर आ चुकी है, ठीक है ना, उस वीडियो को यहाँ पर देख लीजिएगा, आपको यहाँ पर समझ में आ जाएगा। बाकी इन नंबरों पर नोट करके कोर्स कर सकते हो और साथ में काम कर सकते हो। Kerala Ayurveda की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे जैसे बाइंग हुई, बाइंग होने के बाद शेयर में एक अच्छी खासी तेजी आती हुई दिखाई दी, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं चीजें और दोबारा यहाँ पर बढ़ती हुई नजर आई और अब एक कंसोलिडेशन फेज में ये जाता हुआ नजर आ रहा है। कंपनी के नंबर ठीक है नहीं, ठीक है। आ, जब कंपनी के नंबर अच्छे नहीं आते तो याद रखिए मार्केट भी उसे उसी तरीके से पनिश करती हुई नजर आ रही है। बेशक से अभी यहाँ पर भागता हुआ नजर आ रहा है और अच्छा खासा ऑलरेडी चल चुका है, तो मैं यहाँ पर सलाह नहीं दूंगा, ठीक है ना, आग में हाथ डालने की। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आपका हाथ जलने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो सकते हैं। उनकी रिस्क एपेटाइट अलग है, और वो काफ़ी टाइम से इकट्ठे करते हुए नजर आ रहे हैं शेयर, आपकी अलग है, ठीक है ना। तो ये सब चीज़ को यहाँ पर देख के चीज़ों को रखना है, है ना। और लेवल्स देने का मुझे लगता नहीं है कोई फ़ायदा है यहाँ पर, बट स्टिल जब तक यहाँ पर इस पर्टिकुलर लेवल से यहाँ पर ऊपर नहीं निकलता, लगभग लगभग लेवल्स की बात करूँ 330 के ऊपर, तब तक यहाँ पर तेजी मुझे लगती नहीं है, ठीक है। नीचे की अपसाइड की बात करूँ तो नीचे अपसाइड यहाँ पर ये शेयर 218, और अगर कंपनी ने एक आध क्वार्टर के भी नंबर यहाँ पर दोबारा नेगेटिव पेश किए तो शेयर दोबारा नीचे आता हुआ दिखाई दे सकता है। कुछ ज़्यादा अट्रैक्शन यहाँ पर नजर नहीं आती, ठीक है। बट स्टिल ऑपरेटर ऑपरेटर होते हैं, जब यहाँ पर भगाना चाहे तो इस शेयर को 2000 तक भी ले जा सकते हैं, बट मैं जहाँ पर अर्निंग नहीं वहाँ पर मैं यहाँ पर पैसे लगाता नहीं हूँ, तो उस चीज़ को भी यहाँ पर देखना है। क्यों? क्योंकि सेफ्टी फर्स्ट है, क्योंकि अगर चीज़ें गिर गई तो आपने बेकार अपने अच्छे स्टॉक्स में भी लगा रखा है तो चीज़ें नीचे आएगी, बट जब मार्केट रिकवर होगी तो आपके शेयर यहाँ पर सबसे पहले रिकवर होंगे और पैसे बना के नजर आएंगे। सो वीडियो अच्छी लगे लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट करिएगा। Thank you so much, God bless.